नमस्कार, नॉकिंग न्यूज़ डॉट कॉम में आपका स्वागत है. मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ. कोरोना के गलत प्रबंधन के नतीजे अब सामने आने लगे हैं. पूरी दुनिया में जो कोरोना का प्रबंधन हुआ वो केंद्रीकृत था एक तरह से, और एक ही जगह से पूरी दुनिया के देशों में कोरोना प्रबंधन की गाइडलाइंस आ रही थी और उन्हीं पे अमल करते हुए प्रबंधन हुआ. भारत जैसे देशों ने कोरोना के टाइम पर लोन ले लिया था, पहले ही हम कर्ज में डूबे हुए और ले लिया था, और उसके कारण भी हमारा ऑब्लिगेशन था कि हम भी CORONAVIRUS पे जो गाइडलाइंस, इंटरनेशनल गाइडलाइंस हैं, उनको फॉलो करें. और यही वजह थी कि हम वो सारी चीज़ें कर रहे थे जो वेस्ट में हो रही थी. अब उसके दुष्परिणाम सामने आए हैं. दुष्परिणाम इतने खतरनाक सामने आए हैं कि आप कल्पना नहीं कर सकते हैं. आप अपने बच्चे की मानसिक स्वास्थ्य को लेकर अपनी आंखों के सामने बच्चे का मानसिक संतुलन गड़बड़ाते हुए अगर आप देखेंगे तो आपको कैसा लगेगा. लेकिन बड़ी संख्या में इसका असर पड़ा है. एक रिपोर्ट आई है अमेरिका में, अमेरिका की सरकार की रिपोर्ट है, सेंटर फॉर डिसीज़ कंट्रोल एंड प्रिवेंशन सीडीसी की. और उस रिपोर्ट में क्या बताया गया इस पर वीडियो है, आप कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए. मैं अभी हाजिर होता हूँ, फिर बातचीत आगे बढ़ाएंगे. और ये जो रिपोर्ट है ये वाइडली पब्लिश हुई है पूरे अमेरिका में. एसोसिएटेड प्रेस जैसा संस्थान लिखता है कि इससे जो है अमेरिका के टीनेजर्स की जो सेहत है उसका लॉकडाउन ने सत्यानाश कर दिया. और रिपोर्ट कहती है कि इतना बुरा हाल हुआ है कि तीन में से एक बच्चा, 33% बच्चे, मतलब आप सोचिए कि तीन बच्चे हैं उनमें से एक बच्चा, मतलब हर माँ बाप ने या कम से कम दो घरों में एक घर में माँ बाप ने अपने बच्चे को मानसिक समस्याओं का शिकार होते हुए देखा और उसमें हर तरह की मानसिक समस्याओं से बच्चे दो चार हुए. इसके अलावा 44% लोगों ने ये कहा कि उन्होंने लगातार निराशा, होपलेसनेस, भविष्य का अंधकार, उसकी कल्पना की. अब आप देखिए भविष्य का अंधकार कहाँ से आया? भविष्य का अंधकार अगर सकारात्मकता होती तो नहीं आता. आपको लगातार अगर डराया जाता रहे, आपको लगातार अनिश्चितता के बारे में बताया जाता रहे, आपको लगातार ये कहा जाए कि ये बीमारी बहुत ख़तरनाक है, ये कुछ भी कर सकती है, पूरा सिस्टम आपको डराने में लगा हो, तो बच्चों के कमज़ोर मन पे क्या असर पड़ेगा? ये सारे बच्चे वो बच्चे हैं जो हाई स्कूल में पढ़ते हैं और उन बच्चों की मनोदशा देखिए. 44% बच्चों ने कहा कि वो बार-बार साल भर परसिस्टेंटली होल द ईयर ये कल्पना करते रहे, परेशान होते रहे कि अब कुछ नहीं हो सकता, अब बचना नम-, नामुमकिन है. और ये डाटा जो एक सर्वे किया है, adolescence behaviour and experience survey सीडीसी ने, और इस सर्वे में सीडीसी ने पता लगाया है कि बच्चों के ऊपर इस दौरान क्या असर पड़ा. सीडीसी एक सबसे महत्वपूर्ण संस्था है और जो खुद कोरोना का प्रोटोकॉल और दूसरी चीज़ों को लेकर ऑर्डर देती थी अमेरिका के लोगों को, कब मास्क धारण करना है, कब लॉकडाउन लगाना है, और ये उसका अपना ही सर्वे है, ये किसी और तरह से किसी और फोर्स का टीका विरोधी का सर्वे नहीं है. ये सर्वे कह रहा है कि उसने जो है जन, जनवरी 2021 से जून तक के बीच में बच्चों के हाल का पता लगाया और उसमें कहा है कि आधे से ज़्यादा इमोशनल एब्यूज़, इस सर्वे में पता चला कि जो बच्चे थे उनमें आधे से ज़्यादा बच्चे थे जिन्होंने कई बार अपने पेरेंट्स की तरफ से इमोशनल एब्यूज़ को झेला. इमोशनल एब्यूज़ क्या होता है? हम लोग तो भारत में तो आम बात है, बच्चों की घर में बेइज्जती की गई, माँ बाप ने बेइज्जती की, वहाँ पे इससे फ़र्क पड़ता है. बच्चे सेंसिटिव होते हैं. हमारे बच्चों को तो दे चप्पल दे चप्पल मम्मी करती तब भी बच्चों पर असर नहीं पड़ता, लेकिन वहाँ पे दे चप्पल भी हुआ, कई बच्चों को पीटा भी गया. और इन अमेरिका के बच्चों के अंदर इस पूरे, देखिए पेरेंट्स जब पीट रहे हैं या वो गाली गलौज कर रहे हैं, उनकी भी मानसिक दशा खराब है, लेकिन ये सर्वे चूँकि बच्चों पे है इसलिए बच्चों के बारे में बता रहा है. और स्थिति ये है कि जब वहाँ पे आप सोचिए लॉकडाउन है, सब तरफ निकल नहीं सकते, ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, उस हालात के बीच में टेलीविज़न डरा रहा है, नेशनल टेलीविज़न डरा रहा है, डॉक्टर फाउची डरा रहा है, और उस हालात के बीच में बच्चा परेशान है. और इसलिए कई बच्चों ने आत्महत्या करने के विचार कई बार उनके मन में आए. ये ये सर्वे कह रहा है, ये अमेरिका के बच्चों का है, हमारे यहाँ तो सर्वे पता नहीं होगा कि होगा, नहीं करेंगे. 30% बच्चों ने इस पुअर मैनेजमेंट, जो कोरोना का घटिया मैनेजमेंट था, उसके कारण 30% बच्चों ने अपने घर के आसपास या घर में किसी ना किसी की नौकरी जाते हुए देखी. बच्चों के लिए सबसे त्रासद होता है किसी की नौकरी जाते हुए देखना. मुझे याद है मेरे पड़ोस में एक सज्जन की नौकरी गई थी. मेरे बच्चे जो हैं उसके बच्चे के दोस्त हैं, उन्होंने मुझे आके बताया, आपको पता है पापा, उसके पापा की नौकरी चली गई. छोटे बच्चे के लिए किसी के पेरेंट्स की नौकरी जाना बहुत त्रासद होता है. और 30% बच्चों के कोई ना कोई नज़दीक का ऐसा था जिसकी नौकरी इस कुप्रबंधन के कारण गई थी. इस पे रिसर्च होना चाहिए. मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं जो है मैं ही सही हूँ, और ये मेरी निजी राय है और बल्कि मेरी ये निवेदन है, इस पे रिसर्च होना चाहिए कि कोरोना के दौरान जो लोग घर में ज़्यादा बंद थे, जो लोग ज़्यादा प्रिकॉशन ले रहे थे, जो लोग क्लोजली एयर कंडीशनड एटमॉस्फेयर के अंदर बंद थे, वो ज़्यादा इन्फेक्टेड हुए या खुले में ज़्यादा इन्फेक्टेड हुए। क्योंकि हम लोगों ने अपनी सोसाइटी में बहुत सारे उदाहरण देखे हैं, जैसे किसान आंदोलन में किसान खुले में बैठे हुए थे, वो कम उन पे असर पड़ा। हम लोगों ने अपने घर के आसपास बाज़ारों में जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं, सब्जी वाले हैं, सामान बेचने वाले हैं, उन लोगों को कंपेरेटिवली ज़्यादा सुरक्षित पाया उन लोगों के मुकाबले जो बड़े-बड़े सेंट्रली एयर कंडीशन बिल्डिंग में काम करते थे, बड़े-बड़े कॉर्पोरेट हाउसेस में काम करते थे। लेकिन ये रिसर्च का विषय है, इस पर मेरी कोई भी राय अंतिम नहीं हो सकती, इसमें जांच होनी चाहिए। और ये भी पाया गया ज़्यादा मेंटल टेंशन उनको हुआ जो लेस्बियन हैं, गे हैं, बाई बाइसेक्सुअल हैं और जो महिलाएं हैं, उन्होंने इस चीज़ को ज़्यादा अनुभव किया और ज़्यादा मेंटल हेल्थ के इश्यू उनके साथ आए, मेंटल हेल्थ से जुड़े हुए एब्यूज़ उनको सहने पड़े, यानी उनके उनका अपमान किया गया होगा, उनके साथ भेदभाव किया गया होगा। इसके अलावा ये भी बताया गया कि ये पूरा जो माहौल था, उस पूरे तनाव के माहौल के बीच में अमेरिका में काफ़ी हद तक बच्चे ऐसे थे और बड़े भी ऐसे थे जो वल्नरेबल ज़्यादा हो गए थे। किसके लिए? हिंसा के लिए, क्योंकि लोगों का बिहेवियर बदल रहा था बंद रहने के कारण, दूसरी चीज़ों के कारण। और सेक्सुअल बिहेवियर भी जो है ज़्यादा रिस्की हो गया था कि बाज़ार बाहर जो है कोई आदमी आपके ऊपर हमला ना कर दे। मतलब कुल मिला के एक अजीब सी मानसिक दशा में आदमी को डाल दिया गया था इस लॉकडाउन, इस कोरोना का डर, बहुत सारी चीज़ें, मौत की खबरें, रोज़ रोज़ हर तरफ हर स्क्रीन पर दिखने वाले स्केरी आंकड़े, आज इतने केसेस हो गए, आज इतने केसेस हो गए, आज इतने केसेस हो गए, हर तरफ पूरा मीडिया। आप इंटरनेट खोलेंगे सबसे पहले आपके सामने, आप गूगल सर्च करेंगे सबसे ऊपर लिखा हुआ आ जाएगा इतने लोग जो हैं उनको इतने केसेस आ गए, इतने लोग मर गए। पॉजिटिव खबर रिकवरी की नहीं, केसेस की खबर। और ये पूरा वातावरण जो चारों तरफ बनाया जा रहा था उसका ये नतीजा है। और ये आंकड़े चूँकि अमेरिका के हैं, एक संवेदनशील सोसाइटी है, और उन्होंने एक सर्वे कर लिया सीडीसी ने। हमारे यहाँ आईसीएमआर पता नहीं इस तरह का सर्वे करेगा नहीं करेगा, उसको कुछ फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता है, सरकार को कुछ फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता है, उनका काम बन गया, कोरोना के कारण वो चुनाव नहीं हारे, अनाज बांट कर ही उनका काम चल गया, तो सरकार को क्या फ़र्क पड़ता है, सरकार को क्या फ़र्क पड़ता है कि जो है वो जब उनको मालूम था कि कोरोना के कारण जो गरीबी आई, सरकार को क्या फ़र्क पड़ता है, किसान आंदोलन वापस हो गया, लेकिन चुनाव तो जीत गए। और इस देश की सरकार को सिर्फ चुनाव से मतलब होता है, दूसरे देशों में मामला फ़र्क होता है। महंगाई के बावजूद चुनाव जीत गए, वो खुश हैं, उनको क्या पड़ी है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार, जय हिंद।